ओम नमस्षिवाई शिवजी सदा सहाई ओम नमस्षिवाई गुरुजी सदा सहाई जै गुरुजी संगजी गुरुजी के परिवार गुरुजी टूडे ब्लेसिंग्स में आपका स्वागत है चैनल पर नए हैं तो चैनल को शेयर करें और सबस्क्राइब करें और साथ में अपलोड होने वाले बड़े मंदिर वाले प्यारे से गुरूजी के सत्संग और blessing संगजी आप तक पहुंच सके अपना सत्संग गुरूजी के प्यारे से channel पर अपलोड करवाने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखा नबर पर अपना सत्संग आडियो या वीडियो किसी भी फॉर्मेट में हमें भीज सकते हैं जै गुरुजी संगत जी आज का सत्संग जैसे के हम टाइटिल देखा ना गुरुजी की जो ब्लेस्ट मैडिसन है जो गुरुजी ने चोला छोडने से एक दिन पहले ब्लेस्ट की थी शोधी हरे आगरा की जी एम कंपनी की ये महराज की ऐसी अद्बुद ब्लेसिंग है संगत के लिए दी गई संगत जी कि कितनी ही बिमारी ये ठीक कर देती है संगत जी और ये हमने आप से हमेशा से वादा किया है जब भी हमारे पास गुरुजी की ब्लेस्ट मैडिसन रिलेटेड संग आएंगे उनको हमेशा प्रावरिटी बेस भी अपलोड करते है तो आज का सत्संग महाराज की अदबुद ब्लेसिंग है जो अदबुद मैडिसन है ये शोदिर ये उसका सत्संग है और ये सत्संग हमाई साथ शेयर किया है नाभा पंजाब से मोनका बंसल आंटी जी नाभा पंजाब से मोनका बंसल आंटी जी ससंग माई साथ शेयर किया मैं दिल से उनका शुकराना करता हूँ कि उनने गुरु जी से आगया लेकर गुरु जी किस प्यारे से चैनल पर अपना ससंग शेयर किया चले ससंग स्टार्ट करते हैं, जै गुरू जी, जै गुरू जी संगजी, जै गुरू जी नारंग अंकल, बहुत बहुत शुक्राना गुरू जी और सारी संगजी का, ओम नमस्षिवाए, शिपजी सदासाए, ओम नमस्षिवाए, गुरू जी सदासाए, जै गुरू जी, संग जी मैं पंजाब नाभभा से गुरू जी की बेटी मौनिका ये सत्संग शेहर कर रही हूँ ये सत्संग मैं शोद्धी हरे गुरू जी की ब्लेस्ट मैडिसन के बारे में शेहर कर रही हूँ और गुरू जी के चर्णों में बैठ कर ये सत्संग शेहर कर रही हूँ संगजी गुरो जी ने समाधी लेने से पहले ये मैडिसन ब्लैस की थी और इसके बारे में मुझे नारंग अंकल के यूट्यूब चैनल पर सत्संग सुनने से ही पता लगा जबसे मुझे इस मैडिसन के बारे में पता लगा तो मैंने भी इसे मंगवाना चाहा तब मुझे इसके बारे में पता लगा कि ये एमेजोन पर भी मिलती है तब मैंने एमेजोन से ये मेडिसन मंगवाई और अपने परिवार में सब को धीरे धीरे देनी शुरू करी मेरे मदरी लॉग को शुगर की प्रॉब्लम है उनकी शुगर कभी भी चार सो से नीचे नहीं आती थी लेकिन जब से उन्होंने अपनी मेडिसन के साथ ये गुरू जी की बलस्ट मेडिसन खानी शुरू करी तब से उनकी शुगर धाई सो तक पहुँच गई इसके लिए गुरू जी का कोटी कोट शुकराना और मेरे हस्बिन जिनको बीपी की शिकायत रहती है उनको बहुत गुसा आता था और बहुत ज़्यादा सर भारी रहता था लेकिन जब से उन्होंने अपनी दवाई के साथ गुरू जी की मेडिसन शुरू करी तब से उनको भी फरक लगने लगा अब वो लोग अपनी दवाई के साथ गुरू जी की ये ब्लेस्ट मेडिसन जरूर लेते हैं उनको गुरू जी पे मुझे नहीं पता संगा जी कि उन्हें गुरू जी पे विश्वाश है या नहीं है लेकिन उनको गुरू जी की ब्लेस्ट मेडिसन पर बहुत विश्वाश है वो इसे अवश्य लेते हैं संगजी ये मेडिसन हर प्राबलम की दवा है और ये मैंने खुद से जाना है जब मेरे अंकल की आँख में इंफेक्शन हो गई तो मैंने उनको कहा के वो डॉक्टर को दिखा ले लेकिन वो नहीं मानने संगजी उनकी आँख में बहुत जादा पस भर गई थी लेकिन वो कहते के गुरू जी फिर मैंने उनको गुरू जी की मेडिसन दिन में तीन बार दिन ही शुरू कर दी जिससे के उनका दर्द टिक जाता था संगजी आँख तो धीरे धीरे ठीक हुई लेकिन मेडिसन खाने से उनके दर्द में बहुत जल्दी फरक आ जाता था जिससे वो उनको कोई परिशानी नहीं होती थी संगजी हम दूसरी दवाई भी खाते हैं तो उससे भी हमें थोड़ी देर दर्द टिकता है उसके बाद फिर वही प्रॉब्लम होती है ऐसे ही गुरुजी की मेडिसन खाके हमारा दर्द उनका दर्द बिलकुल ठीक हो जाता था संगजी यह मेडिसन मैंने खुद भी किसी भी प्रॉब्लम के लिए जब भी ली है तो उससे मेरी प्रॉब्लम ठीक हो गई संगजी मैं मान दी हूँ के इसके लिए विश्वाष होना बहुत जरूरी है जब तक आपके मन में विश्वाष नहीं होगा कि इससे मैं ठीक हो जाओंगी तब तक आप किसी भी मैडिसन से ठीक नहीं हो सकते संगर जी आपको कोई भी प्राबलम है आप ये मैडिसन लेजिए मैं ये नहीं कहती कि आप डॉक्टर की मैडिसन ना लेजिए आप वो भी लेजिए और साथ में इसे भी लेजिए और देखना आपको जल्दी फरक पढ़ना शुरूर हो जाएगा संगर जी जिसको अगर कोई मैडिसन नहीं लगती तो वो साथ ये गुरू जी की मैडिसन साथ में ले तो उसको जल्दी फरक पढ़ेगा संगर जी गुरू जी की इतनी मेहर किरपा है कि इस मैडिसन मैंने ये मैडिसन जिसको भी विश्वाश करके दी उसकी सब प्राब्लम्स ठीक हो गई संका जी मेरे अंकल के आफिस में एक वरकर काम करता था। चार साल की बेटी उसको दो साल से पेट टर्ड होता था वो कुछ भी ख़ाती थी उसके पेट में तर्ड होता था। ओहो कहता के मैंने हर जगह दिखा लिया लेकिन ये ठीक नहीं होती तब मैंने उसको थोड़ी सी गुरुजी की ये मैडिसन दी और कहा कि इससे देखर देखो अगर तुम्हें फरक लगा तो मुझसे और ले जाना संगजी अप मानोगे नहीं ये मैडिसन खाते ही उसकी बेटी ठीक होने लगी और वो थोड़े ही दिनों में बिलकुल ठीक हो गई और दुबारा उन्होंने मिर को आके शुकराना किया और मिर से दुबारा आके मैडिसन ली मैंने उन्हें कहा कि ये शुकराना तो गुरुजी का है उन्होंने ही ये मैडिसन ब्लैस की है संगा जी मैंने और भी कई लोगों को ये मैडिसन दी एक आंटी के नसे चड़ती थी उनकी बाडी में जब तक इंजेक्शन नहीं लगता था वो ठीक नहीं होती थी लेकिन जब से मैंने उनको ये मैडिसन दी वो कहते के अब मुझे और कोई इंजेक्शन की जुरूत नहीं पड़ती और मैं जल्दी ही इस से ठीक हो जाती हूँ संगा जी मैं गुरुजी का हम जितना शुकरा ना करे कम है पहले गुरुजी जब अपने चोले में थे तो खुद से सब का इलाज करते थे फिर उन्होंने सोचा कि जब मैं चला जाऊंगा तो कौन इलाज करेगा तो वो ये मैडिसन को ब्लैस करके गए कि किसी को भी अगर पता लगेगा तो वो ये मैडिसन लेगा तो उसकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी संगा जी ये सेवा मुझे नारंग अंकल और गुरूजी की तरफ से मिली है कि मैं आपको ये सत्संग शेहर करूं संगा जी आप मेरी बात का विश्वास करके ये मैडिसन जरूर लो आपकी भी घर में अगर कोई बिमार है तो वो ठीक हो जाएगा जै गुरूजी जै गुरूजी संगा जी जै गुरूजी नारंग अंकल थेंक ये वो घिवि minister मेरी तोड़ी घप्र आ जाती हूँ और नमश्शिवाये शिव जी सद्साहए ओर नमश्शिवाये गुरूजी सद्साहए थेंक ये अंकल झाल झाल